परिचय। हेलो दोस्तों, मैं रस्सी कूद रही हूँ। मैं कितनी बार रस्सी कूद रही हूँ उसकी संख्या गिनिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ। अब मैं थक गई हूँ, यानी मैंने रस्सी आठ बार कूदी। आंकड़े इकट्ठे करने के काम को Data Handling यानी आंकड़ों को संभालना कहते हैं। आंकड़ों को संभालने के लिए बहुत से तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। आइए आज इनमें से कुछ तरीके सीखें। आओ सीखें। आंकड़े इकट्ठे करना, टैली मार्क्स का इस्तेमाल करके आंकड़ों को दर्ज करना, आंकड़ों को तस्वीर के रूप में दिखाना, चार्ट का इस्तेमाल करके आंकड़ों को समझाना। टैली मार्क्स आंकड़ों को इकट्ठा करने की सबसे आसान और तेज विधियों में से एक है टैली मार्क्स। टैली मार्क्स का मतलब है पांच के समूह में चीजों या किसी गतिविधि को गिनना। एक अकेली खड़ी रेखा एक चीज को दर्शाती है। दो चीजों को दर्शाने के लिए दो खड़ी रेखाएं खींची जाती हैं। हर निशान एक चीज को दर्शाता है। पांच चीजों को दर्शाने के लिए चार खड़ी रेखाएं खींची जाती हैं और पांचवी टेढ़ी रेखा यानी डायगोनल इन चारों खड़ी रेखाओं को काटती है। उदाहरण के लिए हम तीन आम गिनने के लिए तीन टैली मार्क्स बनाएंगे। टैली चार्ट बनाने के लिए आइए एक एक्टिविटी करते हैं। एक सिक्का उछालिए और देखिए कि इसका कौन सा हिस्सा ऊपर आता है, हेड या टेल। इसे टेबल में उस तरह अंकित करें जैसे कि दिखाया गया है। सिक्कों को 25 बार उछालें और हर बार हेड या टेल में से जो भी आता है उसे टेबल में दर्ज करें। इन निशानों को एक-एक करके गिनने में ज्यादा समय लगता है, लेकिन टैली मार्क्स का इस्तेमाल करने से हम पांच तक गिनने से बच जाते हैं। टैली मार्क्स का इस्तेमाल करने से हम आंकड़ों को जल्दी दर्ज कर सकते हैं।
आंकड़ों को संभालना। आंकड़ों को संभालने का एक और तरीका है, इन्हें तस्वीरों के रूप में दिखाना। आइए इस बारे में और जानें। इस बाग में बच्चे खेल रहे हैं। इनमें से कुछ फिसल रहे हैं, कुछ एक सीसॉ पर खेल रहे हैं, जबकि कुछ अन्य एक फुटबॉल के साथ खेल रहे हैं। आप बड़ी आसानी से टैली मार्क्स का इस्तेमाल करके स्लाइड, सीसॉ और फुटबॉल खेलने वाले बच्चों की संख्या को दर्शा सकते हैं। इस तस्वीर को इस चार्ट के ज़रिए भी दर्शाया जा सकता है। चार्ट असल में किसी सूचना को एक तस्वीर की शक्ल दिखाता है। इसलिए हम किसी चार्ट को ध्यान से देखकर सूचना हासिल कर सकते हैं। आओ खेलें। आइए अब इस चार्ट का विश्लेषण करें। इस चार्ट में चार विद्यार्थियों ने अपनी हथेली को एक कागज़ पर मापा है। उन्होंने कागज़ की पट्टियों को काटा और चिपकाया है, जैसा कि चार्ट में दिखाया गया है। अब सही विकल्पों पर क्लिक करके निम्न सवालों के जवाब दें। हमने क्या चर्चा की? विभिन्न चीज़ों के बारे में सूचना इकट्ठा करने को आंकड़े इकट्ठा करना कहा जाता है। टैली मार्क्स विधि में आंकड़ों को पाँच के समूहों में गिना जाता है। चार्ट आंकड़ों को तस्वीर के रूप में प्रस्तुत करता है। चार्ट हमें आंकड़ों को समझने में मदद करते हैं।